मोधी नरेंद्र मोधी जी जिन्दाबाद अब की बार फिर इस बार तीसरी बार एक बार जोरदार दालियों से दोनों हाथ उपर उठा कर माननी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी का स्वागत करिए जै श्री राव जै करोश रावालिदा बोल साचे दर्बार की हर बला हर हर महा हर हर मोधी बाला घाट की पावंधरा पर मानी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी का स्वागत है मैं मद्धिप्रदेश के मुख्या मानी मोहन यादव जी से अनुरोद करती हूँ कि मानी प्रधान मंद्री जी का पूरे मद्धिप्रदेश की और से पूरे बाला घाट मंदला जन समुदाई की और से स्वागत करें एक जिला एक उतपाद में हमारा चेविक चावल चिन्नोर जो सुगंदित और सलवादिक मीठा है जिसे सेक्रो वर्षों से हमारे पूर्वजों ने बनाया है जो मानी मोधी जी की कल्बना है कि किसानों की आए दुगनी हो एसे 10-12,000 रुपे का बाजार भाव देने वाला चिन्नोर चावल भेट करके हम पूरे बालागाट मंडला सिवनी की और से मानी प्रदान मंतरी जी का स्वागत करते हैं स्वागत उत्वोधन के लिए मैं मानी मुकि मंतरी इसके साथ अगले स्वागत के लिए सभी मात्रशक्ती जो मंच पर विराजित हैं उनके द्वारा बालाघाट वारा सिवनी हतकरगा से निर्मित डुपट्टा और जो बालाघाट की पहचान छतोड़ी है बास और महावर के पत्तों से निर्मित महिला बहनों को उज्वला देकर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा बुलंद करके और साथी नारी शक्ती वन्दन दियम के तहट मात्रशक्ती मजबूत हो आत्म निर्बरो हम मानिय मोदी जी का स्वागत करते है एक ही नारा एक ही नार अगले उद्बोधन के लिए मैं आमंत्रित करती हो मद्रश के मुख्या मानि मोहन यादव जी को कि अपना स्वागत उद्बोधन प्रसुत करें बोले भारत माता की भारत माता की हम सब का सुभाग्य बाला गाट का जिला और खास करके यसस्वी प्रदान मंत्री का पदारपंड मद्यप्रदेश की धरती पर हमारा कितना सुखत संयोग है आज ही के दिन नया वर्ष प्रारम बोरा समराट विक्रमादित के नाम पर विक्रम संवत और नये साल की शुरुआत में यसस्वी प्रदान मंत्री करें हमारे बीच मोजूद हुए जोरदार ताली बजा करके मानने प्रदान मंत्री जी का अभिनंदन करें वंदन करें सुसासन के प्रतीक सारे संसदनों का बहतर उप्योग करके दुनिया में जो भारत का मान बढ़ा रहा है सम्मान बढ़ा रहा है अपनी करमटता से, कारे कुशलता से, हर प्रकार के कामों का जंता के बीच में सुसासन के साथ पारदस्टा की स्थापना करने के लिए कृत्समकल्पित यसस्वी प्रधान मंत्री हमारे बीच मौजूद है ये और आनंद की बात है माननी प्रदान मंत्री जी बाला घाट को टाइगर जिले के नाम से भी जाना जाता है टाइगर जिले के नाम से और हमारा सुभाग ये के हमारे बीच हमारे यसुसी प्रदान मंत्री आज इस नाम को सार्थक करने के लिए हमोजूद हुएं जोरदार ताली बजा करके हमारे बालागाट की धर्थी स्वागत करें अभिनन्दन करें हमारे अपने मद्देश में यसुसी प्रदान मंत्री ने जिस प्रकार से पिछली विदान सबा में जनता से अपील की थी और हमने भी वो नारा सबने दोहराया था एमपी के मन में मोदी और मोदी के मन में एमपी मुझे इस बात की प्रसनता है जनता ने इतना जबरजस प्रतिसाथ दिया के 163 सीटोस के साथ प्रचंड भहुमत की सरकार मद्देश के अंदर दी थी हम अविनंदन करें अपनी इस पुरानी सरकार के गठन के समय माननी मोदी जी के योगदान का मैं दो छोटी-छोटी बात करते हैं अपनी बात पूरी कर हुआ हमारे बीच में इसी बाला घाट की धरती पर नया आयरुवेदिक मेडिकल कॉलेज दिने का प्रयास हमने किया है जोरदार ताली बजा करके अपने नय मेरिकल कॉलेज की बात करें और साथी साथ कोदो कुटकी जो हमारे आदिवासी अंचल की फचल होती है इसके एक हजार प्रती कुंटल हमारी सरकार ने बढ़ाया साथी साथ हमारे सबकी जानकारी में हैं गेहू के लिए 125 रुपिया का बोनस और धान के लिए भी आगामी बजट के समय हमने जो संकल पत्र लिया है उस संकल पत्र को हम पूरा करेंगे क्योंकि ये मोधी की गैरेंटी है जो बात कही जाती है वो सब पूरी की जाती है जोड़दार तालिया बजा एक बार हम सब मिल करके यसरसी प्रधान मंतरी ज भालमिकी के दिविश लोक है, तुलसी की चौपाई है, महावीर से व्रतधारी, नानक के अनुयाई है, सत्यशील में बुद्ध के, जैसे सहज सनातन सेवक सच्चे, विश्व शितिज में मोती जी, न भारत की अरुणाई है, पूरे सम्मान के साथ मैं आमंत्रित करती हूँ, आदर्नी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी का, सभी लोग खड़े होकर दोनों तालियों की साथ, बोधी! जै स्री कोटेश्वर महादेव, जै मा काली पाठ, जै मा गड़काली का, आज देश के विबिन हिस्सों में नववर्ष मनाया जाता है, आज नवरात्री का भी आरंब हुआ है, मैं आप सभी को नववर्ष की और नवरात्री की अनेक अनेक सुपकामनाय देता हूं, बाला घाट की धर्ती भारत की नारी शक्ति के पराक्रम की साक्षी है, मैं विरांगरा, रानी दुर्गावती और रानी अवन्ती भाई की इस धर्ती को प्रणाम करता हूं, आज जनता जनार्दन कहें सहलाब, ये जन सहलाब, ऐसा लग रहा है, जैसे केशरिया सागर नजर आ रहा है, और इतनी बड़ी तादाद में माताओ बहनों का अश्दे उनके आशिरवार, ये साप साप दिखा रहा है, कि चार जुन को मद्ध प्रदेश में क्या परणाम आने वाले हैं, चार-पांच महिने पहले विदान सभा चुनाओ में ही यहां आप सब लोगों ने मिल करके कॉंग्रेस को पूरी तरह साप कर दिया, अब लोग सभाज चुनाओ में तो कॉंग्रेस के लोग भाजपा से नहीं लड़ रहे हैं, एक दूसरे से लड़ रहे हैं, और इसलिए एमपी के कौने कौने से आवाज आ रही है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, साथियों, दोहजार चोबिस का लोग सभाजपा चुनाओ, 21 सदी के भारत का बहुत एहम चुनाओ है, ये सिरब चुनाओ नहीं है, कौन एमपी बने, कौन नबने, इतने भरका ये चुनाओ नहीं है, ये चुनाओ नए भारत के निर्माण का मिशन है, ये विक्षित भारत, विक्षित मद्वदेश के संकल्प को, नई उर्जा देने वाला चुनाओ है, जब ची ट्वेंटी में, दुनिया के बड़े-बड़े फैसले, असंभव लगने वाले फैसले, भारत में लिये जाते हैं, तो हर देश वासी को लगता है, उसकी ताकत बढ़ गई है, जब अमेरिका से लेकर, आस्ट्रेलिया तक, भारत का डंका बजता है, तो हर देश वासी को लगता है, कि उसका अपना सम्मान बढ़ा है, कभी कॉंग्रेस सरकार, अपनी शिकायते लेकर, दूसरे देशों के पास, जाती रहती थी, लेकिन आज वक्त बदल चुका है, दुनिया के बड़े बड़े देश, आपस में युद्ध कर रहे हैं देश, भारत से अपने मुद्धों पर बात करने के लिए आते हैं, अपने देश का इरुत्वा देखकर, हर हिंदुस्तानी का होसला बुलंद हो जाता है, ये चुनाव देश के इसी बड़लाव को नई बुलंदी देदे का चुनाव है, साथियों, आजादी के बाद दसकों तक कॉंग्रेस बहुत ही पुरानी सोच पर चली, एक तो उनके मन में आजादी के अंदोलन का अहंकार भरा पड़ा था, और सामान्य मानवी ने जाजादी के अंदोलन में त्याक किया, तपस्या की बलिदान किया, उसको उन्होंने सत्ता में आते ही नकार दिया, और एक छोटी सी कोट्री, छोटा सा परिवार का कुनबा हावी हो गया, और उसी की सोच देश को पिछडे पन की तरफ धकेलती गई, कॉंग्रेस सोथ नि थी, हम तो गरीब देश है, और गरीब देश को आधूनिक सडकों की, आधूनिक रेल की, नए एरपोर्ट की क्या जरूरत है, कॉंग्रेस के बड़े जेता, जिन दो तीन बड़ों शहरों में रहते थे, वहाँ अपने लिए सुमिदाए जुटा कर, ये लोग देश के दूसरे शहरों को भूल जाते थे, सबका साथ, सबका विकास के मंतर पर चल रही BJP सरकार, देश के हर शहर को, देश के हर गाउं को प्रात्फिक्ता दे रही है, हमारी सरकार देश में आधुनिक इंफ्रात्रक्टर पर लाखो करोड रुपे खर्च कर रही है, आधुनिक सुविधाओं पर इतना पैसा, देश की किसी सरकार ने आज तक खर्च नहीं किया है, आज चाहे यहां सीवनी नाकपुर के बीट फोर लेन हाइवे हो, गौंदिया बालागाट सीवनी हाइवे हो, नर्वदा प्रगदिपत, बिंद्य प्रगदिपत हो, आधुनिक बंदे भारत ट्रेन हो, अम्रुद बारत स्टेशन योजरा के तर, मध्यप्रजेश के अस्ट इस्टेशनों का विकास हो, बीजेपी सरकार, एमपी का काया कल्प कर रही है। बालागाट से गौंडिया वाली, जिस ब्रोड गेज रेलिवे लाइन की नीव, करीब 30 साल पहले रखी गई थी, उसे भी, ये मोदी ने आकर के पूरा किया। बालागाट की वारा सिवनी हेंलूम साडियों को, जी आई टैग मिले, बनारसी साडियों की तर, उनकी भी धुम मचे, बीजेपी सरकार इसके लिए भी काम कर रही है। यही विक्सीत मध्यप्रदेश से विक्सीत भारत की मोदी की गारंटी है। यह बड़लाव केवल दस वर्सों की महनत का परड़ाम है। इतना सारा हुआ है, लेकिन मोदी का तो यही कहना है, कि यह तो अभी ट्रेलर है। अभी तो बहुत कुछ करना है, देश को बहुत आगे लेकर जाना है। भाईयों बेनों आप मेरी जिन्दगी को जानते हैं। बहुत बारी किसे आपने मुझे बराबर देखा है, तरासा है। और आपने देखा है, मोदी मौज करने के लिए पादा नहीं हुआ है। मोदी मेहनत करता है, कि उसके लक्ष बहुत बड़े हैं। देश के लिए हैं, आपके लिए हैं। आपके बच्चों के उजवल भविश्य के लिए हैं। और ये मेहनत इसलिए कर रहा हूं। जब इतना सारा काम हुआ तो लोग कहते हैं, मोदी जी आप उसको ट्रेलर को कहते हैं। इतना सारा कर लिया। अब मैं गाउं की बास्ता में अकर समझाना है, तो मैं ये ही कहता हूं। कि आपने देखाव का गाउं में, दिवाली के दिनों में बड़ा रॉकेट छोड़ना है, बहुत उंचे जाने वाला रॉकेट छोड़ना है, तो बच्चे क्या करते हैं। पहले वो फूल जड़ी, फूल जड़ी होती हैं उसको जलाते हैं। फिर दूर से फूल जड़ी से उस रॉकेट को अगनी देते हैं। और फिर रॉकेट उड़ता है। होता है न ऐसा? ऐसा होता है न? अब फूल जड़ी देखकर के भी लगता तो है, वाँ वाँ बहुत बढ़िया पटा के फूट रहे हैं। लेकिन उसका लगत तो उस रॉकेट को उपर ले जाना होता है। वैसे ही मोदी ने अब तक जो काम किया है न? वो तब फूल जड़ी है, फूल जड़ी। अभी तो विकास का रोकेट और उंचे ले जाना है। भारत के पूरे सामर्थ से असली दिवाली मनने ये तो अभी बाकी है। और इसके लिए ही मैं आपसे आसिरवाद मांगने आया हूँ। साथियों, आज भाजपा सरकार बंचीतों को वरीता देते विए काम कर रही है। भाजपा ने समाज के उस दलीत पिछडा आदिवासी वर्क को सम्मान दिया है। जिसे पिछली सरकारों ने पैचान से भी बंचीत रखा था। आज बीजेपी सरकार MP में साड़े पाच करोड जरूरत मंदों को मुप्त राशन दे रहा है। ये राशन पाने वाले बहुत बड़ी संख्या में इसी वंचीत समाज से आते हैं। MP के 44 लाग गडीब और वंचीत लोगों को तब तक पक्का घर नहीं मिला जब तक मोदी ने संकल्प नहीं लिया। एक समय था जम मद्द प्रदेश में केवल दस प्रतिशत घरों में पाइप से पानी पूंचता था। अधिकांस आधिवासी इलाकों में पानी की सपलाई की सुविता तक नहीं थी। हमने इतने कम समय में MP के करीब सतर लाक गरों में नल से जल की सुविदा पहुचा दी है। आज MP के 80 लाक से अधिक किसानों को किसान सम्मान नीदी का लाब मिल रहा है। यहां का किसान जो चिन्नोर चावल उगाता है और जो मुझे भी बैट भी दिया गया। उसे अब पूरे देश में पहचान मिली है। यही नहीं कॉंग्रेस ने हमारे आदिवासी भाई बैनों को जल जंगल जमीन के दिकारों से भी बंचित रखाता। आज एक करोर चे जादा जन जातिय समाज के लोग पेशा कानून का लाव ले रहे हैं। लाखो आदिवासी भाई बैनों को बन दिकार का पत्ता भी भाजपा सरकार नहीं दिया है। मद्द प्रदेश में हमारी युवा सासी मोहन यादव जी और उनकी सरकार गरीब और आदिवासी समाज के कल्यान के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। लेकिन साथियों दूसरी और कॉंग्रेस है जो अभी भी अपनी पुरानी मानसिक्ता में जकडी हुई है। भाजपा जब देश में पहली महिला आदिवासी महिला राश्पति के लिए आगे बड़ी तब कॉंग्रेस ने उन्हें हराने के लिए पूरी ताकट लगा दी। कॉंग्रेस ने कभी आदिवासी विरासत का सम्मान भी नहीं किया। कॉंग्रेस ने तो गोविन गुरु जैसे क्रांति कारियों को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा तक नहीं दिया था। कॉंग्रेस आज़ादि का स्रे किसी आदिवासी को नहीं अपने शाही परिवार को देना चाहती है। यह हमारी सरकार है जिस्ते गोविन गुरु को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा दिया। यह हमारी सरकार ने तंटियां मामा को सन्मान दिया। यह हमारी सरकार ने पहली बार भगवान बिर्शा मुंडा की जन्ती पर जन्जातिय गवरव दिवस की शुरुवात की। आप मुझे बताईए इस कॉंग्रेस को क्या एक भी सीट पर मोका मिलना चाहिए क्या। एक पर भी मिलना चाहिए क्या। पूरी तरह क्लीन करना चाहिए नहीं करना चाहिए। साथियों कॉंग्रेस ने अब आजकाल एक इंडी अलाइज बनाकर देश के खिलाब बिगुल फुक दिया है। ये लोग आपस में एक दूसरे से जगडते हैं लेकिन कहते हैं कि मोदी को रोकने के लिए साथ आये हैं। लेकिन असल में उन्हें मोदी को नहीं रखना है। इंडी गडबंदन वालों को मोदी को रोकना नहीं है। देश के विकास को रोकना है। इसलिए ये लोग मोदी को गालिया दे रहे हैं। मोदी को धमकिया दे रहे हैं। मैं आपना सब कुछ छोड़कर देश सेवा के मीशन को लेकर चला हूँ मोदी के लिए मेरा भारत ही मेरा परिवार है जो लोग अपनी तिजोरिया भरने राजनिती में आये हैं वो मोदी को दमकी न दे मोदी तो अपनी कमाई भी देश के काम लगा देने की आदत रखता है मैं MP की धर्ति से बताना चाहता हूँ मोदी भक्त है महाकाल का मोदी जुकता है तो या तो जनता जनारदन के सामने या महाकाल के सामने हैं मैंने महाकाल से देश सेवा के लिए गालिया और अप्मान को बरतास करना सीखा है और मैंने देश विरोधी ताकतों को अंजाम तक पहुंचाना भी सिखा है मोदी इनकी घीजर भब्कियों से डर्ने वाला नहीं है कि साथियों कि ये इंडी गंडबजन मुझसे कितना चीड़े हुए हैं ये पुरा देश देख रहा हैं मोदी देश की सुरुच्छा की गारंटी देता है तो ये लोग मोदी को गाली देते हैं मोदी कस्पिर से 370 को हटानी की गारंटी पूरी करता है तो ये लोग पाकिस्तानी की भाषा बोलने लग जाते हैं मोधी गरीब कल्यान की गारंटी देता है माताव बेनों के लिए इजजद गर बनाने की बात करता है ते लोग मोधी का मजाव उड़ाते हैं बाला गाड की धर्ती राम पाईली की भुमी जो भगवान राम के वनगमन से जुड़ी है उनी राम लला की जब प्रान प्रतिश्चा होती है ते लोग मोधी को गाली देते हैं और केवल मोधी को गाली देतों समझ आता हैं इंडियानेंस के लोग सनातन धर्म को नश्करने की सौगन खाकर इस चुनाव में उत्रे हैं भाई और बैनो मुझसे इनकी एक और बड़ी दुश्वणी है बीजेपी सरकाराच ब्रस्टाचार के एक एक रास्ते को बंद कर रही है बीजेपी सरकार गरीबों के हक का पैसा सीधे गरीबों के खाते में भेज रही है जिन्होंने देश का पैसा लूटा है अब उनके उपर कानून का सिकंजा भी कसा जा रहा है परिवारवादी पार्टियों के नेताओं के पांच से खुले आम सेंक्रों करोड रुपे बरामत हो रहे हैं नोट गिनने वाली मशीने ठक जाती है बिगर जाती है खराब हो जाती है लेकिन कॉंग्रेज पार्टियों और इंडी गर्बंदी के लोग बिना किसी शर्म के खुले आम ब्रस्टाचारियों पर कारवाई रोकने के लिए रेलिया कर रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ इंडी अलाइंस में इकटा हुए इन लोगों की मुझसे यही दुश्मनी है लेकिन मैं आपको गरंटी देता हूँ ब्रस्टाचार का पैसा जिस जिस तीजोरी में गया है उसे मैं बहार निकाल के रहूंगा अगले पांच साल यह काम और तेजी से होगा होना चैक नहीं होना चाहिए सक्ति से होना चैक नहीं होना चाहिए साथियों तीसरे कारकाल में देश बड़े और एतिहासिक फैसले ले सके इसलिए मुझे आपका भरपूर आशिरवात चाहिए बीजेपी ने बालागाड से श्रीमती भारती पारधी को और मंडला से स्री फगंसी कुलस्ते को प्रत्यासी बनाया है इन्हें आप रिकॉर्ड मतों से विजई बना करके भेजेंगे तो मोदी को मजबूती मिलेगी 19 एप्रील को गर्मी कितनी ही भेंकर क्यों नहों हमें मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ेंगे इस बार हमने हर पुलिंग बुद जीतना है जीतोगे जादा से जादा मतदान कराओगे अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे इधर से तो आवाज नहीं आ रही है करोगे तो पीछे से आवाज नहीं आ रही मेरा काम करोगे पक्का करोगे लेकिन ये चुनाओ वाला काम नहीं है करोगे देखिए 19 एपरिल तक आप अनेक परिवारों में जाएंगे जब उन सब को मिलने जाएं तो उनको कहना कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुँचा दोगे हर घर में पहुँचा दोगे जब मेरा प्रणाम आप पहुँचा हो गया तो हर घर के माता बहने मुझे आशिरवाद देगी और उनके आशिरवाद मेरी बहुत बड़ी उर्जा है देश के लिए दोड़दे की ताकत है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 झाल